इस स्टोरी के शुरुआत में हम देखते हैं हमारे हीरो की आंखें धीरे धीरे से खुल रही होती हैं और वो आराम से बैठते हुए अपने माथे को पकड़कर कहता है, आखिर मेरे सिर में इतना पेन क्यों हो रहा है? क्या मैं कोई सपना देख रहा हूँ? फिर हम देखते हैं हमारे हीरो के पूरे बॉडी में अचानक से पेन होने लगती है और उसे बैक मेमोरीज याद आने लगती हैं। और हम देखते हैं हमारे हीरो को जो कि सिक्कड़ों में बंधा हुआ होता है और उसे कोई व्यक्ति कहता है कि तुम काफ़ी टैलेंटेड हो, तुमने अवेक किया है थर्ड ग्रेड के स्पिरिचुअल वुडन विंस को, यानी कि नसों को, और और तुमने केवल 10 साल की उम्र में ही फर्स्ट हेवन ऑफ जियांतियान को ब्रेक थ्रू कर लिया है, तुम तो काफ़ी टैलेंटेड हो। और हम देखते हैं हमारे हीरो के ऊपर एक फॉर्मेशन बनी हुई होती है और वह सिक्कड़ों में बंधा हुआ होता है और उसके पूरे बॉडी में क्रिस्टल्स को डाल दिया गया होता है और उसे कहा जाता है, तुमने मुझे आश्चर्यचकित करने में कोई कसर नहीं छोड़ा है मोफेन, तुम्हारे पीछे इस स्टेट के कई सारे कल्टीवेटर्स लगे रहे, लेकिन तुमने उन सभी से बचकर काफ़ी मुझे हैरान किया है। फिर हम एक ओल्ड मैन को देखते हैं जिसके हाथों में एक लड़की का माथा होता है, उसे पकड़ रखा होता है उसने, और वो कहता है, अगर तुम्हारे इस लॉयल सर्वेंट को मैंने पकड़ा नहीं होता तो तुम तो मेरे हाथ ही नहीं लगते। अब अच्छे व्यक्ति बनो और अपने सर्वेंट को बचाना चाहते हो तो मुझे अपने वुड स्पिरिचुअल विंस को यानी कि नसों को दे दो। फिर हम देखते हैं हमारे हीरो के हेड के सामने उस ओल्ड मैन का हाथ जाता है और हमारे हीरो के हेड में एक सिंबल बना हुआ होता है और वो मैन कहता है, चिंता मत करो, जब तक तुम मुझे आसानी तरीके से अपने स्पिरिचुअल विंड विंस को देते रहोगे मैं तुम्हें जिंदा छोड़ दूंगा और तुम्हारी नौकरानी को भी। फिर हम देखते हैं वो मुस्कुराते हुए एक टेक्निक का यूज करता है जिसका नाम script method blood impurity curse होता है और वे उसके मदद से हमारे हमारे हीरो के ब्रेन से उस सिंबल को निकालने लगता है जो कि स्पिरिचुअल वुड वीनस होता है। और वह कहता है निकालते हुए कि हा हा, आखिरकार मुझे इस फैमिली में एक टॉप ग्रेड का वुड वीनस मिल ही गया। फिर हम प्रेजेंट में देखते हैं हमारा हीरो अपने आप को चेक करते हुए कह रहा होता है, क्या मैं अभी भी इस सपने में हूँ? कितना खौफनाक सपना था, क्या मैं आखिरकार इस अजीब जगह पर क्यों हूँ और मैंने इस तरह के अजीब कपड़े क्यों पहने हुए हैं। हमारा हीरो खड़े होकर इधर-उधर देखने लगता है और कहता है, क्या ऐसा हो सकता है कि मैं अभी भी कोई सपना देख रहा हूँ?
फिर हमारा हीरो अपने आप को चेक करके कहता है, नहीं बिल्कुल नहीं, मैं कोई सपना नहीं देख रहा हूँ, यह तो एक रियलिटी है, मैं इस अर्थ के आखिर किस हिस्से में हूँ। फिर हम देखते हैं हमारे हीरो को एक आवाज़ आती है कि यह मो फैमिली है जो कि लिंगयान सिटी के नॉर्थन विंड एम्पायर में है। ये आवाज़ सुनकर हमारा हीरो अपनी ओर अंगुली करते हुए और क्वेश्चन मार्क लगाते हुए कहता है, क्या यह आवाज़ कहाँ से आई? क्या मैं यहाँ पर अकेला नहीं हूँ? आखिर ये क्या हो रहा है? कौन बोला आखिर? फिर हमारे हीरो का आवाज़ आती है, यह एक लंबी कहानी है, इसे तुम्हें आसानी तरीके से समझ में नहीं आने वाली है। और हम रे सामने एक सिस्टम को देखते हैं जिसकी एक आंख होती है और उसके ऊपर डोरेमोन वाला हेलीकॉप्टर भी होता है और वो कहता है कि जो फ़ोन तुमने ख़रीदा था वह विस्फोट हो गया, जिसकी वजह से तुम्हारे बॉडी के चिथड़े उड़ गए और मैंने बहुत ही मेहनत से तुम्हारे स्पिरिट को ही बचा पाया और जिसे मैंने इस बॉडी में लाकर डाल दिया है, वो भी टाइम ट्रैवल के द्वारा। चलो अब तुम मेरा धन्यवाद करो, यानी कि मुझे thanks कहो। ये सुनकर हमारा हीरो बहुत ही डर जाता है और चिल्लाकर कहता है, फक, आखिर क्या बकवास कर रहे हो? क्या तुम कह रहे हो कि मैं मर चुका हूँ? आखिर तुम मेरे साथ किस तरह के मजाक कर रहे हो? तुम हो कौन? फिर सिस्टम कहता है, मुझे C N N B B C news कह सकते हो, मैं मैं लॉर्ड सीसी हूँ। हम देखते हैं ये सुनकर हमारा हीरो कहता है, क्या लॉर्ड सीसी, तुम तो C N N B B C वो न्यूज़ फ़ोन हो जिसे मैंने इंस्टॉल किया था। सिस्टम कहता है, तुमने मुझे इंस्टॉल किया था इसीलिए मैं तुम्हारी जान बचा पाया, आज से तुम मेरे होस्ट हो। हम देखते हैं ये सुनकर हमारे हीरो का मुंह उतर जाता है और वो कहता है, फ़ोन विस्फोट हो गया, अधिकतर लोग इससे तो केवल विकलांग होते हैं, आखिर मैं मर कैसे सकता हूँ, मेरे चिथड़े कैसे उड़ गए। फिर सिस्टम कहता है, कोई झांसा नहीं दे रहा हूँ मैं आपको, मैंने आपको बहुत ही खतरनाक तरीके से बचाया है और आपके इस विस्फोट होने से पहले आपके स्पिरिट को इस बॉडी में लाकर डाल दिया है। मेरे पास आपको इस स्थान पर लाने के अलावा कोई और विकल्प ही नहीं था। वैसे भी अब आप विंड एम्पायर के नॉर्थन सिटी में हैं और आप मेरे होस्ट हैं और आपका नाम मो फैन इस वर्ल्ड में भी है। फिर हम देखते हैं सिस्टम मजाकिया तरीके से हमारे हीरो के गाल को टिंच करते हुए कहता है, ओहो हाँ, मेरा एहसान मानो, मैं लॉर्ड सीसी हूँ, चिंता मत करो, मैंने तुम्हें यहाँ बचाया है, क्या तुम खुश हो? हा हा, क्या आप भावुक हो रहे हो? आपने आंसू को रोक नहीं पा रहे हो? तुम सच में बहुत ही कॉमेडियन हो। फिर हम देखते हैं सिस्टम कहता है, और मेरे पास तुम्हारे लिए एक बैड न्यूज़ भी है, जो तुमने अभी अभी सपना देखा वह सपना नहीं, वह इस बॉडी के साथ हुए हकीकत में घटनाएं हैं। तुम्हें बुरी तरह से पीटा गया और तुम्हारे स्पिरिचुअल वुड वीनस को भी ले गया ले लिया गया, इसलिए अब तुम path of D I Y N G के पर रास्ते पे हो। देखते ये सुनकर हमारे हीरो को कुछ समझ में नहीं आता है और वो इरिटेट हो रहा होता है, गुस्सा हो रहा होता है इन चीज़ों को सुनकर। और फिर वो चिल्लाते हुए कहता है, क्या कितना बुरा हो सकता है मेरे साथ, आखिर मेरे पास जिंदा रहने के लिए अब और कितने दिन हैं। सिस्टम कहता है, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा अब तुम्हारे पास केवल थ्री डेज ही बचे हुए हैं। और हम देखते हैं इन दोनों के चिल्लाने की वजह से पूरा घर कांप रहा होता है। फिर हम देखते हैं देखते हैं मो उस सिस्टम को पकड़कर कहता है, आखिर क्या हम किसी और टाइम में ट्रैवल नहीं कर सकते हैं, किसी और बॉडी में समय के पीछे जाकर नहीं जा सकते हैं। हम देखते हैं ये सुनकर सीसी कहता है, तुमने समझ क्या रखा है टाइम ट्रैवल को, आखिर ये कोई मजाक है, मैंने बहुत मेहनत से यहाँ पर लाया है, अब जो तुम्हें मिल गया है वही तुम्हारा भाग्य है। मो कहता है, मैं तुम्हें ब्लड होल में भेज दूंगा, आखिर तुम किस तरह की बकवास कर रहे हो, मेरे पास सिर्फ तीन दिन बचे हुए हैं, कुछ करो, मेरी मदद करो। हम देखते हैं ये सुनकर वो कहता है, सीसी कहता है, हम्म, आखिरकार मैं तुम्हारे सिर्फ विंस को ठीक कर सकता हूँ, तुम्हारे नसों को ठीक कर सकता हूँ, आखिरकार मैं लॉर्ड सीसी हूँ, लेकिन उससे पहले मुझे तुम्हारी चीज़ों को जांच करना होगा, तुम्हारे लेवल को। हम देखते हैं हमारा हीरो का प्रोफाइल खुलता है और उसे बताया जाता है कि अब तुम्हारे पास लॉर्ड सीसी है, जिसके हेल्प से तुम वर्ल्ड में हो रहे हर एक न्यूज़ के बारे में जान सकते हो और तुम्हारे पास जो हेल्थ है उसके पॉइंट तीन है। तुमने जिस मार्शल आर्ट का अभ्यास किया है वह किंगमू पाम है, जो कि ह्यूमन लेवल के लो लेवल पर है और तुम्हारी अवस्था एकदम हानिकारक है तुम्हारी स्पिरिट की। हम देखते हैं ये सुनकर मो कहता है, सच में मैं पूरे वर्ल्ड के सभी तरह के न्यूज़ों को पहले ही जान सकता हूँ, जिससे तो मैं अपना पहला कदम उठा पाऊँगा किसी और के जानने से पहले, ये तो अच्छा है। बी टी डब्ल्यू थ्री है पॉइंट्स है, जिसका मतलब तुम्हारे पास तुम्हारे लाइफ के सिर्फ थर्ड डेज ही थर्ड डेज ही बचे हुए हैं और तुम्हें और तुम्हें गिफ्ट पैकेज को खोलने के लिए वन हेल्थ हेल्थ पॉइंट्स लगेंगे।
तो तुम्हारे पास प्यार करने के लिए केवल दो दिन ही बचे हुए हैं, आज तुम्हारा पहला दिन है। और हम देखते हैं ये कहकर सिस्टम उसे सहला रहा होता है और हमारे हीरो के मुंह से पानी निकल जाता है और वो हमारे सिस्टम को पकड़कर खींचते हुए डरावनी तरह से कहता है, तो बताओ मुझे नेक्स्ट क्या है, tell me about first next, आखिर मैं आगे क्या करूं। और हम सिस्टम को देखते हैं जो चिल्ला रहा होता है, कहता है आ आ दर्द हो रहा है, दर्द हो रहा है। फिर सिस्टम एक टीचर की तरह स्टिक पकड़कर कहता है कि तुम्हारे पास अभी कल्टीवेशन लेवल बहुत कम है, अगर तुम कल्टीवेशन लेवल को बढ़ाते हो तो तुम्हारी लाइफ टाइम भी बढ़ती है। और दूसरी चॉइस तुम्हारे पास है जो कि लाइफ को बढ़ाने वाली पिल को डेन गो डेन पिल को लेना चाहिए। और सिस्टम कहता है इसे आसान बनाने के लिए तुम्हारे पास केवल यही दो रास्ते हैं, इसके अलावा मैं तुम्हें और कुछ नहीं बता सकता हूँ। फिर हम देखते हैं हमारा हीरो बैठकर सोचने लगता है और कहता है कि मेरे जो स्पिरिचुअल विंग्स हैं वो तो बन चुकी हैं, ठीक हो चुकी हैं सिस्टम की वजह से भले ही, लेकिन मेरे पास टैलेंट कितना ही क्यों ना हो, लेकिन तीन दिन के भीतर अगले स्टेज में ब्रेक थ्रू करना इतना आसान नहीं होगा। मेरे लिए केवल अपने लाइफ को बढ़ाने के लिए डेन पिल ही बचता है जिस पर मैं निर्भर रह सकता हूँ, अगर वो मिलता है तभी मैं ज़िंदा रह पाऊँगा। फिर हम देखते हैं सिस्टम कहता ओह ये तो बहुत ही दुखद समाचार है। फिर हमारा हीरो चिढ़ते हुए अपने माथे को खुजलाते हुए कहने लगता है, लेकिन उस तरह की डेन पिल्स बहुत महंगी होती हैं, आखिर मैं क्या करूं क्या करूं क्या करूं। हालांकि मेरी जो स्पिरिचुअल विंग ठीक हो चुकी है, लेकिन फैमिली वाले मुझे इतनी महंगी पिल खरीद कर नहीं दे सकते हैं। फिर हम देखते हैं हमारे सिस्टम को जो कहता है, घबराओ नहीं, मुझसे पूछो सर्वशक्तिमान लॉर्ड सीसी से, वो तुम्हारी हेल्प करेंगे, मेरे सामने झुको और भीख मांगो। हम देखते हैं ये सुनकर हमारा हीरो थोड़ा सा सोचता है, कहता हूँ आखिर मैं तुम्हारे आगे भीख मांगू। फिर हमारा हीरो खतरनाक तरीके से उस सिस्टम को पकड़कर गुस्से में उसे देखकर हंसते हुए कहता है कि हाँ, मैं अब तक दो बार जीत चुका हूँ और मैंने अभी तक अपने मदर और फादर के आगे भी भीख नहीं मांगा हूँ, आखिर तुम सोचते क्या हो। फिर हम देखते हैं वो सिस्टम को छोड़ देता है और उसके सामने पैरों में झुककर कहने लगता है, तो मैं आपके सामने ज़रूर भीख मांगूंगा, आखिर मैंने किसी से मांगा है चाहे नहीं। लॉर्ड सीसी प्लीज़ मेरी सहायता करें, मेरी जान बचा ले। फिर हम देखते हैं सिस्टम कहता है, ठीक है, दयालु लॉर्ड सीसी तुम्हारी मदद करेगा और तुम्हारे लिए एक समाचार भेज रहा है जिससे तुम्हारी मदद होगी। फिर हम एक जंगल में किसी दो लोगों को मंगल करते हुए देखते हैं और सीसी कहता है, सुबह सुबह मोहू और जू इंग इंग बड़े मो फेंग की उपपत्नी ने पीछे पहाड़ी पर जाकर एक मुलाकात की जो कि एक घंटे तक चली। ये सुनकर मो चिल्लाकर कहता है, आखिर मैं इसका क्या करूं, आखिर इस जानकारी का मैं क्या कर सकता हूं। और हम देखते हैं मो बहुत ही कसकर सी, लॉर्ड सीसी के कानों को पकड़कर घुमाकर उसे और मोड़ने लगता है और कहता है, तुमने अभी जो चीज़ें बताई वह बहुत ही बेकार है, आखिर उससे मेरा क्या फ़ायदा, आखिर ये मेरी सहायता कैसे करेगा। और सीसी कह रहा होता है, ये दर्द कर रहा है, ये दर्द कर रहा है। फिर तभी हम देखते हैं कि एक गेट का दरवाज़ा खुलता है और कोई कहता है यंग मास्टर। और हम देखते हैं एक खूबसूरत सी लड़की को जिसके बारे में बताया जाता है ये मेड है जिसका नाम जिया है। और सिस्टम कहता है यह लड़की इस वर्ल्ड में तुम्हारी सर्वेंट है। इस साथ ये एपिसोड खत्म होता है। लाइक सब्सक्राइब कमेंट और बताना कि इसके नेक्स्ट एपिसोड को लाऊं कि नहीं, और ये donghua कैसा लगा आपको ज़रूर से ज़रूर बताना, इसे शेयर करना।